नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। और दोस्तों अभी मैं हूँ राजस्थान के एक छोटे से शहर अलवर में, जो कि फेमस है अपने फोर्ट्स के लिए और सबसे ज़्यादा फेमस है अपनी वाइल्ड लाइफ के लिए। One of the famous Sariska tiger reserve भी अलवर में ही है। अभी जो मेरे पीछे आप ये देख रहे हैं ये है रिजॉर्ट जहाँ पर मैं स्टे कर रहा हूँ। और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि अगर आप भी अलवर आ रहे हैं तो क्या आपको इस प्रॉपर्टी को कंसीडर करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि पर्सनली मुझे यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें पसंद आई और कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं that needs improvement. ये सारा कुछ मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये वीडियो आपका हेल्प करेगी आपका अपना ट्रिप प्लान करने में। तो चलिए अपनी आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इस रिजॉर्ट के लोकेशन की। तो जो ये रिजॉर्ट है वो लोकेटेड है near one of the famous tourist location of Alwar, जो कि है सिलेसर लेक, जहाँ पर आप चाहें तो आप बोटिंग भी कर सकते हैं। सिलेसर लेक से ठीक 1 किलोमीटर की दूरी पे ये रिजॉर्ट आपको मिल जाता है। बाकी अगर आप अपनी गाड़ी से यहाँ पर आने का प्लान कर रहे हैं तो आप अपनी गाड़ी को ईजिली यहाँ पर लेकर के आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको डेडिकेटेड रिजॉर्ट की पार्किंग भी मिल जाती है। तो आपकी गाड़ी जो है वो यहाँ पर आप अपनी ईजिली पार्क कर सकते हैं। बाकी अब मैं आपको लेकर के चलता हूँ रिजॉर्ट के अंदर और आपको दिखाता हूँ रिजॉर्ट के अंदर आपको किस तरीके की फैसिलिटीज़ मिलती है। तो चलिए एक बार अंदर चलते हैं। तो दोस्तों रिजॉर्ट में एंटर करते ही सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा एक काफ़ी बड़ा सा लॉन एरिया। आप देख सकते हैं पीछे आपको लॉन नज़र आ रहा होगा, जो कि काफ़ी वेल मेंटेन्ड है और काफ़ी खूबसूरत है। और उसके साथ साथ आपको मिलता है इस तरीके का व्यू। तो अगर आपके साथ में बच्चे हैं तो यहाँ पर वो अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं, खेल सकते हैं। आप चाहें तो आप यहाँ पे वॉक वगैरह कर सकते हैं। उसके अलावा इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है एक सिट आउट एरिया, जहाँ पर अगर आप चाहें तो आप बाहर बैठ करके भी अपना ब्रेकफास्ट वगैरह एंजॉय कर सकते हैं। ब्रेकफास्ट डिनर वगैरह जो भी आपको करना है आप यहाँ बैठ करके भी कर सकते हैं। उसके अलावा इनका एक अंदर भी रेस्टोरेंट एरिया है, वहाँ भी मैं आपको लेकर के चलूँगा। लेकिन आप देख सकते हैं जो यहाँ से आपको व्यूज़ मिलते हैं वो कितने बढ़िया व्यूज़ मिलते हैं। ठीक बराबर में आपको एक अरावली रेंज का माउंटेन नज़र आ रहा होगा, जो कि बिल्कुल रूम से भी नज़र आता है। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत ये रिजॉर्ट बना हुआ है। बाकी अब आपको मैं चल के दिखाता हूँ कि यहाँ पर और क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं। तो चलिए अंदर चलते हैं।
तो दोस्तों ये है इस रिजॉर्ट का पूल एरिया। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक काफ़ी बड़ा पूल मिल जाता है, साफ़ सुथरा पूल है। और उसके साथ साथ आपको बच्चों के लिए एक अलग से छोटा पूल भी मिल जाता है। और उसके ठीक साथ में यहाँ पर आपको मिलता है एक सिट आउट एरिया। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आप चाहे तो आप बैठ सकते हैं। और रात में मैंने देखा था यहाँ पर कुछ लोगों ने पार्टी भी ऑर्गेनाइज़ करी हुई थी, तो अगर आप कुछ बर्थडे पार्टी वगैरह कुछ स्पेशल ओकेजन यहाँ पर ऑर्गेनाइज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। बाकी ओवरऑल अगर हम इस जगह की बात करें तो काफ़ी साफ़ सुथरी जगह है और उसके अलावा पूल भी जो है वो एकदम साफ़ सुथरा पूल है। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर भी आप इंजॉय कर सकते हैं। और दोस्तों ये है इस रिजॉर्ट का रिसेप्शन एरिया, जहाँ पर आप अपनी चेक इन फॉर्मेलिटीज़ को पूरा कर सकते हैं। और साथ ही साथ रिसेप्शन एरिया पे आपको एक सिट आउट एरिया भी मिल जाएगा, आप चाहे तो यहाँ पर बैठ भी सकते हैं। उसके अलावा अगर आपके साथ में कोई एजिड पर्सन है तो इस रिजॉर्ट में आपको लिफ्ट की फैसिलिटी भी मिल जाती है अपने फ्लोर्स पर जाने के लिए। और दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ इस रिजॉर्ट के रूफ टॉप एरिया पे आपको दिखाने की यहाँ से आपको व्यूज़ किस तरीके के मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं आपको चारों तरफ यहाँ पे पहाड़ देखने को मिलेंगे। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, आपको ये भी पहाड़ नज़र आ रहा होगा। और उसके अलावा इस तरफ भी देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको पहाड़ी नज़र आएंगे। तो ओवरऑल जो व्यूज़ हैं इस रिजॉर्ट से वो बहुत ही बढ़िया मिलते हैं। आप चाहें तो आप थोड़ी देर यहाँ पर आकर के भी अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं और इस नेचर की ब्यूटी को जो है वो एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको देता हूँ अपने रूम का एक क्विक टूर और आपको दिखाता हूँ कि अगर आप जिस कैटेगरी का रूम मैंने बुक कराया, अगर आप यही वाला रूम बुक कराते हैं तो आपको किस तरीके का रूम मिलता है। तो चलिए सबसे पहले अंदर चलते हैं और आपको मैं देता हूँ अपने रूम का एक टूर। तो इस रूम में एंटर करते ही सबसे पहले आप जैसे ही रूम में एंटर करेंगे इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको वॉशरूम देखने को मिलेगा। वॉशरूम में आपको बाद में दिखाऊंगा किस तरीके का है। अभी सबसे पहले हम देखते हैं, यहाँ देखेंगे तो इस तरफ आपको एक काफ़ी बड़े साइज़ का मिरर मिल जाता है। अगर आपको तैयार होना है, आपके साथ में लेडीज़ हैं तो आप इजीली यहाँ पर तैयार हो सकते हैं। और अब आगे चलते हैं, आगे मैं आपको आगे का रूम दिखाता हूँ। रूम में सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा एक लगेज प्लेस करने के लिए एरिया मिल जाता है, जहाँ पर आप अपना लगेज जो है वो ईजिली प्लेस कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको अगर आपको अपने कुछ क्लोथ्स वगैरह हैंग करने हैं तो आपको हैंगर मिल जाता है और साथ में एक स्पेस है जहाँ पर आप अपने क्लोथ्स को हैंग कर सकते हैं। इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक टी कॉफ़ी मेकर मिल जाता है। अगर आपको चाय कॉफ़ी वगैरह बना करके पीना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टी कॉफ़ी मेकर मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको कॉम्प्लीमेंट्री पानी की बॉटल्स मिल जाएंगी। यहाँ नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाता है एक मिनी फ्रिज। अगर आपके साथ में कोई भी ऐसी चीज़ है जो ड्रिंक्स वगैरह कुछ भी, अगर आप कुछ भी इसमें रखना चाहते हो तो आप रख सकते हैं। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है एक किंग साइज़ का बेड। आप देख सकते हैं जो बेड है वो काफ़ी बड़ा है, किंग साइज़ का बेड है। इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है एक 32 इंच का टीवी और साथ ही साथ एक टीवी पैनल मिल जाता है। तो अगर आप टीवी वगैरह देखना चाहते हैं, वैसे स्टेकेशन पे जाते हैं तो मोस्ट ऑफ the time ऐसा होता नहीं है कि टीवी देख रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर आप देखना चाहते हो तो आप देख सकते हैं। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है एक चेयर काउच सॉर्ट ऑफ मिलता है आपको कि अगर आप थोड़ी देर यहाँ पर रिलैक्स करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर रिलैक्स कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको मिलता है एक वर्क स्टेशन। अगर आप चाहें तो आप इसको कुछ काम करना चाहते हैं तो वर्क स्टेशन के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज कुछ डिनर वगैरह या कुछ भी आप खाना चाहते हैं तो यहाँ पर बैठ के भी खा सकते हैं। टेबल के दोनों तरफ देखेंगे तो आपको दोनों तरफ मिलते हैं साइड टेबल्स, और साथ ही साथ यहाँ पर आपको ठीक बेड के ऊपर यहाँ पर आपको एसी की प्लेसमेंट मिल जाती है। तो ओवरऑल अगर मैं रूम के साइज़ की बात करूँ तो जो रूम का साइज़ है वो बहुत ही बढ़िया है, काफ़ी बड़े साइज़ का रूम है ये। स्टूडियो कैटेगरी का रूम है और रूम का साइज़ जो है वो बहुत बढ़िया है। बाकी इनके पास दो ही कैटेगरी के रूम है, एक स्टूडियो है और एक दूसरा है। दूसरा रूम अगर कोई अवेलेबल होगा तो मैं आपको दिखा दूंगा। अब बात करते हैं सबसे मेन चीज़ की, जो है इस रूम से व्यू किस तरीके का मिलता है। तो जो इस रूम से व्यू मिलता है वो इसका एक यूनिक सेलिंग पॉइंट है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ से आपको व्यू किस तरीके का देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से जो व्यू मिलेगा वो बहुत ही बढ़िया व्यू मिलता है आपको। ठीक रूम के बाहर आपको एकदम पहाड़ देखने को मिलेंगे, काफ़ी ग्रीनरी है, बहुत ही शानदार व्यू यहाँ से आपको मिलेगा और काफ़ी वाइड एंगल का ग्लास यहाँ पे आपको मिलता है। और अगर हम इस तरफ से देखें तो आप देख सकते हैं इस तरफ से भी आपको काफ़ी बढ़िया व्यू मिलेगा। नीचे जो है इनका गार्डन है, जहाँ पर आप चाहें तो आप रिलैक्स कर सकते हैं, चिल कर सकते हैं। साथ ही साथ सामने आपको स्विमिंग पूल का व्यू देखने को मिलेगा। ओवरऑल जो व्यू है वो बहुत ही बढ़िया व्यू है। तो इस रूम की जो मेन यूनिक सेलिंग पॉइंट है वो यही है कि यहाँ से व्यू बहुत अच्छा आता है। और दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर आपको वॉशरूम किस तरीके का मिलता है। तो आप देख सकते हैं जो वॉशरूम है, वॉशरूम एंटर करते ही सबसे पहले यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा एक बड़े साइज़ का मिरर मिल जाएगा और उसके साथ साथ यहाँ पे बेसिन की प्लेसमेंट है, साथ ही साथ यहाँ पे हैंड वॉश वगैरह ये सब है। सामने देखेंगे तो यहाँ पर आपको कमोड मिल जाएगा और इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है वेट एरिया और यहाँ पर टावल्स वगैरह की भी प्लेसमेंट है। टावल्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, साफ़ सुथरे टावल्स हैं। और यहाँ पर अगर हम टॉयलेटरीज की बात करें तो सारी टॉयलेटरीज भी मिल जाएंगी, शावर जेल वगैरह सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है और शावर वगैरह सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाता है। अगर आप बकेट से नहाना चाहते हैं तो आपको बकेट भी मिल जाती है। तो ओवरऑल अगर हम बाथरूम के साइज़ की बात करें तो काफ़ी डिसेंट साइज़ का बाथरूम है और नीट एंड क्लीन बाथरूम है एकदम। तो दोस्तों ये हम आ गए हैं अपना ब्रेकफास्ट करने के लिए। आप देख सकते हैं मेरे पीछे आपको इस रिजॉर्ट का रेस्टोरेंट एरिया नज़र आ रहा होगा। आप यहाँ पर अपना मील जो है वो एंजॉय कर सकते हैं। बाकी अगर हम ब्रेकफास्ट में ऑप्शंस की बात करें तो ब्रेकफास्ट में जो ऑप्शंस हैं वो थोड़े से मुझे लिमिटेड लगे, ऑप्शंस कम हैं यहाँ पर ब्रेकफास्ट में। बाकी हमने अभी अपने लिए पराठा लिया है, पोहा लिया है और इडली ली है। बाकी अभी देखते हैं कि यहाँ पर टेस्ट किस तरीके का है और जैसा भी रहता है मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊँगा कि हमारे को जो ब्रेकफास्ट का टेस्ट है वो किस तरीके का लगा, और वेदर और नॉट अगर आप यहाँ पर आते हैं तो आपको इंक्लूडिंग ब्रेकफास्ट लेना चाहिए या ब्रेकफास्ट आपको नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों ये था इस रिजॉर्ट का एक छोटा सा रिव्यू वीडियो। अब हम बात करते हैं कि कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो मुझे पर्सनली पसंद आई और कौन सी चीज़ें ऐसी है that needs improvement. तो सबसे पहले अगर मैं अच्छी चीज़ों की बात करूं तो इस रिजॉर्ट की जो लोकेशन है वो मुझे पर्सनली पसंद आई। रिजॉर्ट जो है काफ़ी ईजिली एसेसिबल रोड पे है और उसके अलावा जो यहाँ से आपको व्यूज़ मिलते हैं अरावली रेंज के वो बहुत ही बढ़िया व्यूज़ मिलते हैं। तो ये चीज़ जो ऐसी है जो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी। और उसके अलावा जो यहाँ का स्टाफ है उनका बिहेवियर और जो सर्विस है वो मुझे काफ़ी पसंद आई। अब हम बात करते हैं कि कौन सी चीज़ें ऐसी है that seriously needs improvement. तो उसके अंदर सबसे पहली चीज़ है यहाँ का जो खाना है that seriously needs improvement. उसके अंदर जो टेस्ट है वो बिल्कुल भी बढ़िया नहीं लगा मुझे। हमारा जो पैकेज था उसके अंदर ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड था, लंच और डिनर नहीं था। तो जब मैं कल यहाँ पर आया था मैंने लंच ऑर्डर किया था, उसके अलावा डिनर ऑर्डर किया था, उसका टेस्ट मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। और उसके अलावा अभी आपने देखा ब्रेकफास्ट बुफे के अंदर जो वैरायटी थी वो बहुत लिमिटेड थी और उसके अंदर भी जो टेस्ट था वो अच्छा नहीं था। एक आध चीज़ ऐसी थी जिसका टेस्ट अच्छा था, बाकी सब चीज़ों का टेस्ट जो था वो बेकार था। तो ये चीज़ ऐसी है जो कि इस रिजॉर्ट को इम्प्रूव करनी चाहिए। उसके अलावा अगर हम रूम की बात करें तो रूम के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वर्किंग कंडीशन में नहीं है, जैसे कि जो वॉशरूम है उसके अंदर सोप डिस्पेंसर वगैरह जो है वो वर्किंग कंडीशन में नहीं है। तो बेसिकली अगर आप किसी को रूम असाइन कर रहे हो तो उससे पहले ये सारी चीज़ें जो है वो वर्किंग कंडीशन में होना चाहिए, क्योंकि इसी वजह से आपका जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा भी हो सकता है और बेकार भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि इस रिजॉर्ट को देखनी चाहिए कि कम से कम ये सारी चीज़ें वर्किंग कंडीशन में तो होनी चाहिए एटलीस्ट। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये वीडियो आपकी हेल्प करेगी ये डिसाइड करने में कि अगर आपको इस रिजॉर्ट को बुक करवाना है तो क्या करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए। वैसे मैं पर्सनली रेकमेंड नहीं करता क्योंकि इतना अच्छा मुझे नहीं लगा। अब बात करते हैं कि इसको बुक करवाने के लिए हमने कितने पैसे पे किए। तो जो मैंने रूम कैटेगरी ली थी वो था स्टूडियो रूम। यहाँ पर बेसिकली 14 रूम है जिसके अंदर 2 स्टूडियो रूम है और बाकी सारे नॉर्मल रूम है। तो जो स्टूडियो रूम का जो चार्जेस मैंने पे किया इंक्लूडिंग ब्रेकफास्ट वो था 6500 रुपीज़ और इसको मैंने क्लियर ट्रिप के थ्रू बुक करवाया था। तो अगर आप भी बुक करवाना चाहते हो तो आप एक बार रेफर कर सकते हैं कि कौन कौन सी वेबसाइट्स पे अवेलेबल है, और अगर आप चाहें तो आप रिजॉर्ट में डायरेक्ट कॉल करके भी बुकिंग करा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस तरीके की और भी वीडियोस मैं आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। तो मैं मिलता हूँ बहुत जल्दी आपसे किसी नेक्स्ट बढ़िया से वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।